हेलो दोस्तों, मैं गीता गोयल Bagdi kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए दिवाली स्पेशल Doda barfi की रेसिपी, जो एकदम दानेदार बनेगी, खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। अगर एक बार आपने बना लेना इस तरीके से तो मार्केट की Doda barfi आपको इसके आगे फेल लगेगी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी, एकदम दानेदार बनेगी। तो एक एक ट्रिक आपको मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ, तो रेसिपी को पूरा देखें और आप भी इस दिवाली ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। सबसे पहले हम यहाँ पे एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई के अंदर दो चम्मच जितना हम यहाँ पे घी ऐड कर लेंगे। तो घी आप देसी वाला ही घी डालें, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो जो छोटी चम्मच होती है ना, उससे हम दो चम्मच जितना यहाँ पे डालेंगे गेहूँ का आटा। तो आटा डालने से क्या होता है, ये बर्फ़ी ना बहुत ही लचकदार बनती है। तो आप दो चम्मच जितना है जो गेहूं का आटा डाल लीजिए। तो हलवाई लोग क्या करते हैं, गेहूं के आटे की जगह ना अंगूरी आटा डालते हैं। तो अंगूरी आटा हर घर में नहीं होता है, क्योंकि हम घर पे बना रहे हैं तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आटा डाल सकते हैं या फिर मैदा, या फिर हम यहाँ पे दो चम्मच जितना बेसन ऐड कर सकते हैं। टेस्ट वही आएगा, बिल्कुल भी है जो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला इससे। तो बस धीमी आंच पे आपको इस आटे को है जो घी के साथ अच्छे से भून लेना है। अब मैंने यहाँ पे लिया है ये दलिया। तो मेरा ये घर का बना हुआ दलिया देख सकते हो, एकदम अच्छा सा है। तो आप क्या कर सकते हो, मार्केट से भी लेकर आ सकते हो, आसानी से आपको ये दलिया मिल जाएगा। मगर घर में बनाना है तो गेहूं को अच्छे से साफ़ कर लीजिए, फिर उसे सुखाने के बाद में पीस लीजिए और दलिया पीस जाने के बाद में आप उसे छान लीजिए। तो आपको इस तरीके से इक्वल है जो मोटा मोटा आपको दलिया मिल जाएगा। अब इसे भी हम यहाँ पे डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने आधी कटोरी जितना दलिया लिया है, आप कोई कप कटोरी से यहाँ पे आधी कटोरी जितना है जो दलिया ले लीजिए। धीमी आंच पे लगातार चलाते हुए इस दलिए को भूनना है। तो तेज़ आंच बिल्कुल भी ना करें, आप जितना धीमी आंच पे दलिए को भूनेंगे ना उतना ही आपकी है जो ये Doda barfi अच्छी बनेगी। भले ही टाइम लग जाए मगर बर्फ़ी हमारी एकदम परफेक्ट बनेगी। और यहाँ पे दूसरी साइड में मैंने इसी कटोरी से चार कटोरी जितना दूध उबलने के लिए रख दिया। तो दूध हमें गर्म ही डालना है, इसमें ठंडा दूध नहीं डालना है। तो आप क्या करें, दलिया भूने ना तब तक दूसरी साइड में दूध उबलने के लिए रख दीजिए। दूध हमारा अच्छे से है जो गाढ़ा भी हो जाएगा, साथ में उबलता रहेगा और गर्म भी रहेगा। तो इधर हम दलिए को भून लेंगे, थोड़ी देर दलिए को और भूनेंगे अच्छे से। तो जब लगे कि दलिया आपको अच्छे से इस तरीके से थोड़ा सा कलर चेंज हो गया और दलिया अच्छे से भुन भी गया और बहुत ही अच्छी खुशबू आने लग गई है, तो अब हम क्या करेंगे, जो दूध हमारा दूसरी साइड गर्म हो रहा है ना वो इसी स्टेज पे डाल देंगे। तो दलिया जब अच्छे से भुन जाए ना तब आपको यहाँ पे दूध ऐड करना है। तो अगर आपने आधी कटोरी जितना है जो दलिया लिया है ना, तो उसी कटोरी से आपको यहाँ पे चार कटोरी जितना दूध ऐड करना है। तो दूध आप फुल फैट लीजिए या फिर आप गाय का दूध लीजिए या भैंस का, जो भी जितना ज़्यादा दूध डालोगे उतनी आपकी बर्फ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी।
और बस अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। दूध इसमें ज़्यादा हो तो कोई बात नहीं है, मगर कम होगा तो फिर हमारी बर्फ़ी खाने में स्वादिष्ट नहीं बनेगी। अच्छे से हम इसे है मिक्स कर लेंगे। आंच को है जो बिल्कुल ही धीमी रखेंगे, या फिर आप धीमी से थोड़ा सा है जो तेज़ कर सकते हो, मगर आपको हाई पे नहीं रखना है, इस बात का ध्यान रखें। धीरे धीरे हमारा ये जो दलिया है गाढ़ा हो गया है, तो अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा दो चम्मच जितना गुड़। तो टोटल हमें इसमें मीठा है जो जितना दलिया लिया ना उतना ही मीठा ऐड करना है। तो आधा मैंने यहाँ पे गुड़ डाला है, आधा उसका है जो चीनी डाला है, तो टोटल मिला के आधी कटोरी जितना हो गया है। और साथ में फ्लेवर के लिए हरी इलायची डालेंगे। दो चुटकी जितना चॉकलेट फूड कलर डालेंगे। अगर आपके पास कोको पाउडर है तो यहाँ पे दो चम्मच जितना कोको पाउडर भी ऐड कर सकते हो, मगर कलर तो फिर भी आपको ऐड करना पड़ेगा अगर मार्केट जैसा कलर चाहिए तो। तो मैं यहाँ पे कोको पाउडर नहीं डाल रही हूँ, बिना कोको पाउडर बना रही हूँ, क्योंकि आज मेरे पास कोको पाउडर वगैरह नहीं है। तो कई बार नहीं होता है तो कोई बात नहीं, आपका टेस्ट वैसा ही आएगा बर्फ़ी में। तो हमने जो गुड़ डाला है ना उससे आपको एकदम चॉकलेट जैसा ही फ्लेवर आएगा। तो आप यहाँ पे है जो गुड़ और चीनी को मिक्स करके डाल लीजिए, और अगर चीनी को स्किप करना चाहते हो तो पूरी तरह से गुड़ डाल सकते हो। Doda barfi को दानादार बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है आधे नींबू का रस। आप आधे नींबू के रस की जगह है जो दो चम्मच इतना खट्टा दही भी ऐड कर सकते हो। इससे क्या होता है, हमारी जो दूध है ना ये फटेगा तो इसमें थोड़ा दानेदार बन जाएगा। अगर आपके पास पहले से ही फटा दूध है तो आप उससे भी ये Doda barfi बना सकते हो, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। बस आधे नींबू का रस डालेंगे, हल्के हाथ से इसे मिक्स करेंगे और थोड़ी देर में इसमें है जो इस तरीके से दाना बनने लग जाएगा, ये देख सकते हो। धीरे धीरे मिक्स किया तो वैसे ही ये अच्छे से हो गया है, दाना बनने लग गया इसमें। तो बस अच्छे से इसे मिक्स करते हुए पकाते जाएंगे। ये देख सकते हो गाढ़ा भी हो गया है। तो आपको ना धीमी आंच पे ही इसे पकाना है। तो दोस्तों यहाँ पे आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी मेहनत और मेरी रेसिपीज थोड़ी बहुत भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ प्लीज़ आप सब मेरा सपोर्ट करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए Bagdi kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर से दबाएं ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो आप सबसे पहले देख पाओ। तो मैं हमेशा आपके लिए नई नई रेसिपी लेकर आती रहती हूँ और वीडियो कैसी लग रही है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और ये देख सकते हो हमारा मिक्सर है जो थोड़ा काफ़ी हद तक है जो गाढ़ा हो गया है। तो अभी हमें गैस को बंद नहीं करना है, अभी हम इसमें कुछ और चीज़ें ऐड करेंगे जिससे इसका फ्लेवर निखर के आएगा। तो बस आपको इस तरीके से लगातार चलाते रहना है। तो अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे दो चम्मच जितना फ्रेश मलाई। तो दो दिन की मलाई हो तो चलेगी, मगर ज़्यादा दिन की मलाई ना ऐड करें। अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप स्किप भी कर सकते हो। मलाई डालने से एक तो इसमें ये घी का काम करेगा और एकदम ये क्रीमी क्रीमी हमारी है जो बर्फ़ी बनकर तैयार होगी। तो अच्छे से पहले हम इसमें मिक्स कर लेते हैं इसको और थोड़ी देर इसे गाढ़ा और होने देते हैं। धीरे धीरे इसका कलर भी ये देख सकते हो चेंज हो गया, ये पैन छोड़ने लग गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे यहाँ पे आधी चम्मच जितना जायफल और दालचीनी का पाउडर। तो जायफल जो होता है ना सुपारी जैसा, उसको मैंने और दालचीनी को पीस लिया तो इसका पाउडर बन गया। आधी चम्मच जितना सौंठ का पाउडर डालेंगे। तो जो ड्राई अदरक होती है ना, उसी का पाउडर, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा, बिल्कुल मार्केट जैसा। तो आप ज़रूर से डालें जायफल और दालचीनी और ये अदरक का पाउडर। लास्ट में ऐड करें तो इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अच्छे से मिक्स कर लिया, गैस को बंद कर देंगे, बस अब इसे नीचे उतार लेंगे। तो बस इतना ही पकाना है। अब हम जिस भी बर्तन में बर्फ़ी सेट कर रहे हैं वो बर्तन लेंगे। तो मैं यहाँ पे ट्रे में सेट कर रही हूँ। ट्रे में मैंने बटर पेपर लगा लिया, इस पर थोड़ा सा घी लगा देंगे। आप कोई भी थाली प्लेट में जिस भी बर्तन में सेट कर रहे हो उसे क्या करें, थोड़े अच्छे से घी से ग्रीस कर लीजिए ताकि बर्फ़ी निकालने में आसानी हो। और अब जो ये हमारा मिक्सर है ना, ये सारा हम इसमें ऐड कर देंगे। तो जल्दबाजी की कोई इसमें ज़रूरत नहीं है, आप आराम से ही कर सकती हो ये काम। काफ़ी सारी ऐसी बर्फ़ियाँ होती है, जैसे बेसन बर्फ़ी होती है या फिर जो अभी मैंने नारियल पाक की बर्फ़ी बताई, उनमें हमें ग्रीस है जो ट्रे को पहले से ही करके रखना होता है। तो इसमें ये बात नहीं है, आप गैस को बंद करके बाद में भी ट्रे वगैरह को सेट कर सकते हो, ये आराम से हो जाएगा। अब ये बर्फ़ी थोड़ी सी मोटाई में होती है तो हम क्या करेंगे, इसे मोटाई में ही सेट करेंगे। चम्मच के बैक साइड में घी लगा लीजिए, नहीं तो क्या होता है ये मिक्सचर है जो चम्मच वगैरह की चिपकता है। और चम्मच से अच्छे से है जो इसे क्लीन कर देंगे। जैसे भी आपको बर्फ़ी जितनी मोटी रखनी है उस हिसाब से रख लीजिए। तो ये थोड़ी बर्फ़ी है मोटी होती है तो आप यहाँ पे थोड़ा सा मोटा मोटा इसे सेट कीजिए। ऊपर से थोड़े से ड्राई फ्रूट लगा देंगे, तो ड्राई फ्रूट हम इसी स्टेज पे लगा देंगे ताकि अंदर ये बैठ जाए, नहीं तो ऊपर से बाद में लगाएंगे ना तो ये अंदर नहीं बैठेंगे और फिर ये निकलने लग जाते हैं। तो जी मैंने यहाँ पे लिए है बादाम और पिस्ता की कतरन, यहाँ पे अच्छे से डाल देंगे। आप यहाँ पे काजू लगा सकते हो, बीच में से कट करके बादाम लगा सकते हो, जैसे भी आप यहाँ पे लगाना चाहते हो वो लगा सकते हो। चम्मच से थोड़ा सा दबा देंगे और अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे ही रख देंगे दो तीन घंटे के लिए सेट होने के लिए। तो फ्रिज में रखने की कोई आवश्यकता नहीं है, आप ऐसे ही रख दीजिए। अगर आपको शाम को बना रहे हो तो सुबह में भी आप इसकी कटिंग कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे लगभग इसे तीन घंटे के लिए रखा है, तीन घंटे में अच्छे से सेट हो गई है। तो अब हम क्या करेंगे, इसकी कटिंग कर लेंगे। तो जैसे भी आप पीस इसके कट करना चाहते हो ना, मोटे बड़े पतले छोटे जैसे भी करना चाहते हो वैसे कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे चौकोर शेप में इसे कट कर रही हूँ, बिल्कुल मार्केट जैसे। तो साइड से मैंने इस तरीके से किनारों को है क्लीन कर दिया, एकदम क्लीन क्लीन हमारे पीस निकलेंगे, ये देख सकते हो। और बहुत ही अच्छे से सेट हो गए, एकदम दानेदार बनी है और खाने में बिल्कुल मार्केट जैसा ही टेस्ट आएगा। तो बिना कोको पाउडर भी आप आसानी से ये Doda barfi है जो घर पे बना सकती हो। टेस्ट में बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा, बहुत ही ज़्यादा ये स्वादिष्ट है। और एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करना। तो बिल्कुल त्योहारों जैसी लुकिंग देने के लिए यहाँ पे मैं थोड़ा सा चांदी का वर्क लगा रही हूँ। तो अभी दिवाली के लिए बना रहे हैं तो थोड़ा सा यहाँ पे इस तरीके से गार्निश कर लेंगे चांदी के वर्क से। और ये देख सकते हो, तोड़ के दिखाती हूँ, एकदम सुपर सॉफ्ट मुँह में घुल जाने वाली हमारी ये बर्फ़ी बनी है, ये देख सकते हो। तोड़ने से पता चल रहा है कि ये कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए। फिर मिलेंगे एक नई और रेसिपी के साथ, तब तक धन्यवाद दोस्तों।